अब जब भी एवरी फ्राइडे हमें EU का या चाइना का Weekly Update देखने को मिलता है ना, तो एक सबसे बड़ा दुख मुझे ये होता है कि भाई अब हमारे Mi 11x के लिए कोई भी है जो Weekly Update देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि EU के टीम की तरफ से Mi 11x के सपोर्ट को ड्रॉप कर दिया गया है। सिर्फ पोको F3 और साथ साथ K40 बच गया है। बाकी उनके बाकी बचे हुए डिवाइसेज को तो सपोर्ट मिल ही रहा है, जैसे कि हमारा poco x2। But इसके बारे में मैंने एक दो दिन यानी एक दो अपडेट पहले आपको एक बैड न्यूज़ दे दिया था कि इसका अपडेट का सपोर्ट भी जल्द ही बंद होने वाला है, जैसे कि बाकी अदर पुराने डिवाइसेज का सपोर्ट बंद हो गया था। तो कुछ ही दिन तक इसका Weekly Update आएगा और ऑफिशियली इसे भी ड्रॉप कर दिया जाएगा चाइना की तरफ से और EU की तरफ से भी। लेकिन सबसे बड़ा, इससे भी बड़ा एक दुख ये है कि आजकल जितने भी अपडेट आ रहे हैं ना 2 4 5 टाइम से, उन सभी में कुछ खास नया बिग एडवांटेज देखने को नहीं मिल रहा है, कुछ नया बिग चेंज देखने को नहीं मिल रहा है, बस छोटे मोटे बग फिक्सेज और बाकी अदर चीज़ों पे काम किया जा रहा है। लेकिन इस बार क्या कुछ हमें देखने को मिलता है, परफॉर्मेंस और बाकी सिस्टम यूआई के अंदर कितना तालमेल बैठता है वो मैं आपको बता दूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और फाइंड आउट करते हैं कि इस बार का अपडेट कैसा रहता है। I know कि सबसे पहले आप यहाँ पे इस वॉलपेपर की डिमांड करने वाले हो कि भाई वॉलपेपर दे दो, तो टेलीग्राम पे मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद हम अपने माई डिवाइस के अंदर आते हैं, जहाँ पे इस बार का जो नंबर दिखाई देता है वो है 22.4.21। ये आपको किसी किसी डिवाइस के लिए 20 भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता रहता है। और ऑल स्पेक्स में हम आएंगे तो आपको 4 मंथ का ही सिक्योरिटी पैच मिलेगा, क्योंकि 5 तो अभी आया नहीं है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। चेंज लॉग पहले हमें EU के अपडेटर में देखने को मिल जाता था, बट काफ़ी टाइम से इन्होंने भी ये जो चेंज लॉग को है जो हटा दिया है हमारे व्हाट्स न्यू के अंदर से, यानी कोई भी इन्फो हमें दिखाई नहीं देता। लेकिन ऑफिशियली अगर चेंज लॉग की बात करें तो यहाँ पे हमें MIUI का SDK का बग देखने को मिल रहा था, यानी जब भी आप MIUI को सेटअप करते तो वहाँ पे क्रैशिंग का इशू आ रहा था, वो फिक्स कर दिया गया है। साथ ही साथ हमारा जो गैलरी है इसके अंदर हमारा स्क्रीनशॉट का फोल्डर गायब हो गया था, तो वापस यहाँ पे स्क्रीनशॉट का फोल्डर वगैरह है जो ऐड हो चुका है। साथ ही साथ यहाँ पे कंट्रोल सेंटर जो कि एंड्रॉयड 12 पे रन कर लेना, इनमें थोड़ा एक्सपेंड करने में दिक्कतें आ रही थी, तो उसे भी जो यहाँ पे सॉल्व किया गया है, तो ये दिक्कत आपको अब नहीं देखने को मिलेगा। साथ ही साथ रेडमी का जो K40 Pro device है उसके अंदर कैमरा का कुछ इशू था, वो सॉल्व हो चुका। यानी बस ये 3-4 चीज़ें आपको जो यहाँ पे फिक्स देखने को मिलती है, इसके अलावा कोई भी चीज़ें देखने को नहीं मिलती नई। लेकिन कुछ कुछ चीज़ें मैंने यहाँ पे नोटिस किया है, जैसे कि इस बार इसका जो फॉन्ट का जो स्टाइल है ना, ये थोड़ा सा चेंज हो गया है। मुझे नए तरीके का यहाँ पे फॉन्ट दिखाई दे रहा है, जो कि शायद आपको पसंद आए या फिर ना भी आ सकता है। अनदर चीज़ें आपको देखने को मिलती है कि आप कहीं पे भी चले जाओ सेटिंग के किसी भी कोने पे, जहाँ पे आपको पॉपअप को भी परमिशन देना होगा ना, उसके लेआउट में पूरा का पूरा है जो बदलाव कर दिया गया है।
और यहाँ पे जो हमारा फोकस मोड है ना, ये पहले हमें राउंड देखने को मिल रहा था, ये फिर से भाई आप देख सकते हो इसका जो लुक है ये चेंज हो चुका है। क्योंकि मैंने आपको दो अपडेट पहले ही बता दिया था कि वन हैंडेड मोड के ऊपर ज़्यादा काम किया जा रहा है, इसलिए हर एक चीज़ को है जो बीच में ये लोग डाल रहे हैं ताकि वन हैंडेड यूज करने में दिक्कत ना आए। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे टैप करूँ प्लस के ऊपर तो आपको बीच में पॉपअप होता हुआ नजर आता है, जिसमें अननेम्ड फोल्डर वगैरह देखने को मिलता है। ऐसे हम कहीं पीछे भी चले जाते हैं, किसी भी चीज़ को अगर सेलेक्ट करके डिलीट करने की कोशिश करें तो ये भी आपको बीच में ही देखने को मिलता है। जैसे कि आप देख सकते हो ये पॉपअप के रूप में आया है, जबकि ये पहले पॉपअप हमें नहीं देखने को मिलता था। तो यहाँ पे भी ये चीज़ें आपको बदलाव देखने को मिलती है। और कई सारी चीज़ों के तो मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट सेव करके रख रखा है, जो कि आप यहाँ पे नोटिस करोगे। जैसे कि यहाँ पे मैं लॉक स्क्रीन का टाइम आउट चेक करने जाता हूँ, चेंज करने जाता हूँ वन मिनट, टू मिनट या फाइव मिनट, तो इसका भी पॉपअप आपको बीच में देखने को मिलता है, जबकि पहले थोड़ा डिफरेंट तरीके से हमें नज़र आता था। साथ ही साथ इंडिविजुअल ऐप के अंदर डार्क मोड अभी तक आया नहीं है, तो ये गायब ही रहेगा। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देखोगे कि जो यहाँ पे हमारा वेदर एप्लीकेशन है, इसका जो फॉन्ट है ना, ये हल्का सा बोल्ड देखने को मिल रहा है। जैसे कि मैंने कहा कि भाई फॉन्ट इस बार थोड़ा चेंज मुझे लग रहा है, तो ये बदला हुआ है। अनदर यहाँ पे आप देख सकते हो जब मैं वॉलपेपर अप्लाई कर रहा था तो यहाँ पे इसने एम आई अकाउंट को साइन इन करवाया और साइन इन का भी जो पॉपअप है वो भी हमें बीच में देखने को मिल रहा है, ना कि नीचे की ओर, क्योंकि पहले हमें नीचे देखने को मिलता था, अब ये बीच में देखने को मिल रहा है। यानी पूरे सिस्टम के अंदर जो काम किया जा रहा है ताकि हर एक चीज़ आपको वन हंड्रेड में यूज करने में आसानी हो सके, जैसे कि यहाँ पे यूज करते हैं तो। तो भाई सभी ऑप्शन को बीच में लेके आ रहे हैं, चलो ये मान लिया, अच्छी बात है, एक अच्छा काम किया जा रहा है। लेकिन जब भी हम यहाँ पे वन हंड्रेड यूज करते हैं और किसी भी फोटो को ओपन करें, चलो ये वन हंड्रेड में ओपन हो गया, लेकिन अगर इसे हमें मोर पे जाना हो, डिलीट करना हो, एडिट करना हो, तो वो नीचे वाले ऑप्शन गए कहाँ? क्योंकि यहाँ पे वन हंड्रेड में पॉपअप को बीच में डाला गया, अच्छी बात है, कहता हूँ कि हाँ सही किया इन्होंने, लेकिन पूरे सिस्टम को इन्होंने भाई छोटा नहीं किया है, सिर्फ हमारा आधा डिस्प्ले जो नीचे आ जाता है और बाकी का नीचे की ओर गायब हो जाता है। आई होप समझ रहे होगे, क्योंकि अगर यहाँ पे जो एक्स्ट्रा ऑप्शन आते हैं, जैसे कि हम फोटो को एडिट करें तो ये सारे ऑप्शन जो आ रहे हैं, ये ऑप्शन भी अगर हमारे वन हंड्रेड मोड के अंदर एक्सेस होने लग जाए तब जाके वो एक प्रॉपर वन हंड्रेड मोड होगा। लेकिन इस पे ऊपर लेकिन इसके ऊपर धीरे धीरे काम किया जा रहा है, तो टाइम के अनुसार ये भी चीज़ें फिक्स हो जाएगी, क्योंकि अभी सिर्फ पॉपअप वाले चीज़ों का है जो काम किया जा रहा है और बीच में ऐड किया जा रहा है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं परफॉर्मेंस की, क्योंकि ज़्यादा कुछ तो नया नज़र आता नहीं है, तो भाई जैसा कि मैंने बताया कि poco x2 का performance day by day down होता हुआ जा रहा है, कोई भी इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिलता है, तो सेम चीज़ें आपको यहाँ पे भी नज़र आती है। जैसे कि आप देख सकते हो अनटू टू हमारा ओवरऑल सही है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं आती। लेकिन वहीं पे बात करते हैं हमारे सीपीयू टोटल, तो भाई बिल्कुल ही बकवास सा रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। इसके बाद अनदर बात करें तो ये है हमारा जो कि गीकबेंच, जिसमें मल्टी हमारा सेवनटीन तक आई थिंक जाता था, तो ये भी मैं कहूँगा ठीक ही है, कोई ख़ास ख़राब नहीं है। अनदर मैंने यहाँ पे सीपीयू टोटल को गेम टर्बो के अंदर ऐड किया ताकि देख पाए कि कुछ परफॉर्मेंस बूस्ट होता है या नहीं। तो जो रिजल्ट आया ये भी उतना ज़्यादा भाई अच्छा खासा मैं कहूँगा कि नहीं है, बेकार सा है, क्योंकि इस टाइप का रिजल्ट हमें पहले नॉर्मल देखने को मिलता था और कहीं ना कहीं इससे बेटर ही रिजल्ट मिलता था।
उसके बाद मैंने गेम टर्बो को परफॉर्मेंस मोड में डाला तो आप देख लो क्या रिजल्ट आता है। यानी भाई यहाँ पे बिल्कुल ही परफॉर्मेंस के नाम पे बेकार हो चुका है आने वाले सारे अपडेट, और मुझे रियल में ज़रा सा भी पसंद नहीं आ रहा। वहीं पे अगर हम बात करें अपने वीडियो टूल बॉक्स की, तो वीडियो टूल बॉक्स सेम पहले जैसा ही है। और यहाँ पे मैंने चार्जिंग को भी चेक करा है, तो आप देख सकते हो 49 मिनट तक मैंने चार्जिंग डाला था और चार्जिंग कितना हुआ है तो 60%। तो यहाँ पे थोड़ा फास्ट चार्ज कर रहा है, तो ये चीज़ें सही है, लेकिन परफॉर्मेंस के मामले में मुझे पसंद नहीं आया। और साथ ही साथ भाई यहाँ पे जो आपको मिलता है क्या फीचर्स, तो वो तो मिल ही नहीं रहा है आजकल, खाली फिक्सेज वगैरह है जो किए जा रहे हैं। और गेम टर्बो का वही लुक आपको देखने को मिलता है। तो यही था ओवरऑल पूरा डिटेल। और यहाँ पे जो हमारा वॉल्यूम स्लाइडर है ना, ये भी थोड़ा बीच में रहता था, इसे भी थोड़ा ऊपर की ओर कर दिया गया है ताकि 100 के टाइम पे हमें वॉल्यूम स्लाइडर को यूज करने में दिक्कतें ना आए। जैसे कि आप देख सकते हो बिल्कुल ही परफेक्ट जगह पे ये आ चुका है, जबकि पहले थोड़ा डाउन सा था। तो कुछ कुछ चीज़ों पे इंटरनली काम किया जा रहा है, लेकिन बिग चेंज कुछ भी नहीं है। अब रही बात रिकमेंडेशन, क्या ये रिकमेंडेड कर सकता हूँ आपको या नहीं, तो मैं कहूँगा भाई कोई ज़रूरत नहीं है यूज करने की, कुछ भी नहीं है यहाँ पे नया जो कि आपको थोड़ा सा हैप्पी कर सके। तो जिस रूम पे आप बैठे हुए हो, जो रूम यूज कर रहे हो, उसी पे आराम से बैठे रहो भाई, कुंडी टिका के, कोई ज़रूरत नहीं इधर उधर हिलने डुलने के, ठीक है। और नई वीडियो आएगी रोम से रिलेटेड तो आपको मेरे सेकंड चैनल पे भी मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और भाई यार बहुत दुख हो रहा है यार, इसका सपोर्ट बंद हो गया, क्या करें, mi 11x का रोना आ रहा है। <laughs> कोई नहीं, जो है सो सही है।